तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि JioCinema एप्लीकेशन को अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो अगर आपके पास एक एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन है तो कोई बात नहीं, प्ले स्टोर से आप सीधा उसको इंस्टॉल कर सकते हैं और उसको फ्री में मज़ा ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास एक लैपटॉप है और आप चाहते हैं कि अपने लैपटॉप में भी आप एंड्रॉयड जैसा एक एप्लीकेशन JioCinema का इंस्टॉल करके रखेंगे और बार बार आप ब्राउज़र के माध्यम से नहीं, सीधा उस एप्लीकेशन के माध्यम से ओपन करेंगे और JioCinema में जो भी कुछ है उसको आप फ्री में आप देखेंगे। जैसे फीफा वर्ल्ड कप चल रहा है अभी, आप कैसे उसको देख सकते हैं वो भी हम आपको इस वीडियो में दिखा देंगे। तो सीधा आपको इस काम के लिए ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई आपको कोई सॉफ्टवेयर, ना ही कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन कुछ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। सीधा आपको अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर देना है कुछ इस टाइप से और जाकर टाइप करना है jiocinema.com। तो आपके सामने इस टाइप से ये वेबसाइट खुल जाएगा। तो अभी आपको जो काम करना है इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए आपको इस जगह एक ऑप्शन देखने को मिलता है install JioCinema. तो आपको सीधा ये जो डाउनलोड बटन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको जो है इंस्टॉल बटन दिख रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जब भी इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो है JioCinema एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में इंस्टॉल होकर इस टाइप से रेडी हो जाएगा और इस टाइप से खुल जाएगा। अब आपको यकीन नहीं हो रहा है होगा कि ये इंस्टॉल हुआ तो हुआ कैसे। तो ये जो है दोस्तों ये वेब बेस्ड एक एप्लीकेशन है जो सीधा आपके जो मोबाइल फ़ोन में या फिर डेस्कटॉप के जो ऐप स्टोर में जो एप्लीकेशन होता है उस टाइप से ही ये इंस्टॉल हो चुका है। तो मैं इसको क्लोज कर दिया। अभी आप देख सकते हैं इसका शॉर्टकट भी आपको इस जगह देखने को मिल रहा है। तो आपको बार बार क्रोम ब्राउज़र को जाने की ज़रूरत नहीं है, हम क्रोम ब्राउज़र क्लोज कर देते हैं। अभी JioCinema इस एप्लीकेशन पर ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो है ये एप्लीकेशन खुल जाएगा कुछ इस टाइप से और इसके अंदर आप फुल्ली एक्सेस कर पाएंगे। फीफा वर्ल्ड कप वगैरह, मूवीज़ वगैरह, टीवी शो, वीडियो जो कुछ भी है फ्री में आप देख पाएंगे। अब आप चाहते हैं कि इसको आप रिमूव करेंगे तो बिल्कुल रिमूव कर सकते हैं। आपको सर्च बटन पर जाना है, ये जो JioCinema आपको रिसेंटली एडेड दिख रहा होगा इसके ऊपर राइट क्लिक कर देना है, अनइंस्टॉल बटन पर क्लिक करना है, या फिर आप सीधा इस जगह से कंट्रोल पैनल पर जाएंगे। कंट्रोल पैनल पर जाने के बाद आपको सीधा जो है अनइंस्टॉल ऑप्शन में जाना है। तो इस जगह आपको JioCinema देखने को मिल जाएगा जो आपके इंस्टॉल हुआ है, तो सीधा अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने देख लिया कि कैसे JioCinema एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं लैपटॉप कंप्यूटर में और फ्री में फीफा देख तो मिलता है। तो फीफा फ्री में देखने के लिए फीफा पर क्लिक करना है। उसके बाद आप सीधा जो है फीफा का जो भी लाइव चल रहा होगा तो इस टाइप से लाइव देखने को मिल रहेगा। जैसे कि अभी जर्मनी और जापान का खेल चल रहा है तो आप इस टाइप से क्लिक करेंगे तो वो खेल स्टार्ट हो जाएगा और बिल्कुल आप फ्री में इसी एप्लीकेशन के माध्यम से अपने लैपटॉप से आप फ्री में जो है वर्ल्ड कप भी देख सकते हैं, मूवीज़ वगैरह भी देख सकते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल क्लिक कर दीजिए। तो आज के लिए इतना ही, thanks.